स्वागत है आपका हमारे अपने ब्लाग मुहम्मद राशित ब्लाग में और आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फ्लेक्स प्रिंटिंग मशीन किस तरीके से वर्क करती है और अभी आप देख रहे हैं कि जो है इतना बड़ा बाइनर जो है प्रिंट हो रहा इस मशीन पर और हम आपको जो है इस लाइब वीडियो के माध्यम से आपको देखा रहे हैं कि इतना बड़ा बैनर कैसे होता है कुछ का बताओ कोई दिक्कत नहीं तो आप देख सकते हैं कि जो है इतना बड़ा निकल लाए यह अभी फिलाल जो है 13 दस का बैनर प्रिंट हो रहा है और यहां पे देखिए कि ज्यादा बड़ा है तो एरिया कम होने वज़े से अब फोल्ड किया रहा है इस बैनर को और आप देख सकते हैं कि यह बना ला यह है पहले कंपूर यह को बना नाई रहते है उसके बाद इसको अलग से यह वाला जो सिच्टम होता उसके बाद प्रिंट को लगा के आपको हटना नहीं होता है यहां पर देखना रहता है वारना अगर सही से कंडिशन में चल रही है तो फिर आप इसको लगा के कुछ देर के लिए दर उदर हो सकते हैं लेकिन आगर आप प्रिंट कर रहे हैं तो आपको इसके साथ दम खड़े रहना पड़ेगा और डिजाइन जो है आप देख सकते हैं कि अलग अलग सिस्टम यहां पर इस सोफ्ट्वियर के जरिये चलाए जाता है वहतीए वह disappoint की आप देख रहा है की जो है 13 फिट की है और यहां पर इतना बड़ा 10 भाई 3 का प्रिंट हो रहा है है यह घैग है जिससे मशीन इसी खीश जरीय Site company प्रिंट हो रहा है ह kneish कुआ है और बड़ी जगह वैंर बड़े ओंट इस तरीके से फॉट करना हुण और यहां पुरा देखे फाइन लगा हुआ एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा चुटा पंदरा फाइन लगे हुए है जिसकी वजह से प्रिंट हो रहा है और यह जो है साथ में सुकते हुए जो है बाइनर क्योंकि यह पानी की तरीके से पांच और यह सपरा ये पीछे आप देख रहे हैं कि यह अलग-अलग साइज के रोल होते हें तीन स्दूरर यह पीछे ऑज दक दगाकर पीछे यह हां पर देख सकते हैं यहां पे अंके लगे नूट है चाहरर होते हैं cNY के स्यान वजेंटा येलो ब्लैक जिसके जरीए जो है उसी चार कलर से 1.8 मिलियन कलर बन कर जो है यह किसी भी कलर का बैनर जो है प्रिंट होना शुरू हो जाता है तो अब आप देख रहे हैं यहां से मैं आपको देखा दूँ यह देखिए जैसे यह हेट जा रहा है और जहां तक प्रिंट है जो सिस्टम में हम सेट कर देंगे वो प्रिंटिंग स्टार्ट हो जाती है और जो चीज़ आप डिजाइन की रहते हैं आपकी बैनर के ओपर प्रिंट होना शुरू हो जाती है बस यह है कि आपको खड़े होके प्रिंटिंग करना होता है और बाइचांस कभी लाइनिंग वगएरा आती है तो यहां पे आप बटन देखना है इसमें चार कलर लगे हुए है इसी को पर्ज करना होता है और इस टीशू पेपर से इस तरीके से पुछना पड़ता है यहां प तो इसके लिए जो है देखिए कहां तक परिंट हुआ है वह दिखा रहा यहां पर और कितने परकेंट हो गे यहां पर वह भी आ पूरी मशीन भी स्कीन में नहीं आ पा रहे हैं साइज में मशीन काफी बड़ी है तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे ऐसे और भी विजनेस से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को जाज जादा शेयर करिए बहुत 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 शुक्र झार्या